हाय फ्रेंड्स, आज universe के एक sign के बारे में बताने जा रही हूँ मैं। ये sign universe की ब्रह्मांड की सारी शक्तियों को समेटे हुए हैं। ओके, इस sign को हम क्रिया सिंबल भी बोलते हैं रेकी में, या फिर चोकोरे सिंबल के नाम से भी जानते हैं। ये सिंबल इस तरह से बनाया जाता है। इस सिंबल को आप लोग कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली ये सिंबल Receiving का सिंबल है। Receiving मतलब आपने इस सिंबल को जब देख लिया, इसको देख करके कोई थॉट को एकाग्र करके आप सोच रहे हैं, इसका मतलब है यूनिवर्सल पावर्स यहाँ पे सारी सम्मिलित हैं। अब इस universe के sign को देखते हुए आप अपनी थॉट को अपने माइंड में चला रहे हो, सोच रहे हो उस थॉट के बारे में कि आपको वो मिल रहा है और ये मैजिक करता है। इस सिंबल को आप लोग कहाँ कहाँ बना सकते हैं? इस सिंबल को आप सबसे पहले एक पेपर पे ब्लू कलर के पेन से या फिर रेड कलर के पेन से, ठीक है, ब्लू या रेड कलर के पेन से आप इस सिंबल को बनाएंगे। इसको बनाते वक्त पेन बीच में से उठना नहीं चाहिए। जैसे ही आपने स्टार्ट किया, जैसे सेवन जैसा पहले एक बनाया, फिर स्पाइरल बनाया, थ्री टाइम्स का स्पाइरल बना करके ये एंड होता है सेवन पे ही। ओके, सो जब ये बनाना आप शुरू करोगे तो ये बीच में उठेगा नहीं पेन, आप रुकोगे नहीं, बिल्कुल मतलब फ्लुएंटली बन जाना चाहिए एक ही बारी में। ओके, ये इस तरह से बनेगा। अब इस सिंबल को आप किसी भी पेपर पे, आ, किसी भी पेपर का मतलब ब्लैंक पेपर पे आप इसे बना के, जो आपके लॉकर्स होते हैं, जहाँ पे आपके फाइनेंसेस रखे होते हैं, जहाँ पे फाइनेंसेस रिलेटेड पेपर्स होते हैं, वहाँ पे आप इसको रख देते हैं, रख सकते हैं। वहाँ पे ये अबंडेंस का काम करेगा। आप अपने पासबुक हो गया, जो भी मतलब मनी से रिलेटेड जो डॉक्यूमेंट्स हैं उस पे बना सकते हैं। एक काम और कर सकते हैं कि जो इंडियन करेंसी है या जहाँ भी जो लोग हैं, अगर फॉरेन में है, वहाँ की जो भी करेंसी है उस करेंसी की एक पिक ले लीजिए आप, ठीक है, पिक्चर एक ले लीजिए मोबाइल में, और मोबाइल में ही एडिट करके उस पिक्चर पे आप ये sign बना के इसे रखिए। हो सके तो यस, दिन में एक बार ज़रूर देखें इसको, देख करके एक Receiving की फीलिंग को जगाएं कि बहुत सारा धन, बहुत सारा पैसा मैं रिसीव कर रही हूँ universe से, universe से मैं, मेरे को ये ब्लेसिंग मिल रही है, मुझे ये ब्लेसिंग मिल रही है, I am receiving this money. Okay, इस तरह के इंटेंशन के साथ आप इस सिंबल को देखेंगे, ठीक है। इसके बाद इस सिंबल को और कहाँ बना सकते हैं? सेकेंड इंपॉर्टेंट जगह जहाँ इसको बनानी है वो है ग्रैटिट्यूड जर्नल।
जब आप अपनी अपनी WISHES के लिए ग्रैटिट्यूड लिख रहे हैं, प्लीज़ उसमें इस सिंबल को ज़रूर बनाएं। आप इसे सबसे टॉप पे बना सकते हैं या फिर अपनी सारी WISHES लिख के और फिर नीचे भी बना सकते हैं, ठीक है। ये वहाँ पे भी आपको एक Receiving का इफेक्ट देगा और वहाँ पे जो इसे मैजिक करना है वो करेगा। इस सिंबल को बनाने के टाइम, बनाने के बाद जब आप इसे देख रहे हैं, सारी चीज़ आपकी थॉट्स की है। आप कितनी एकाग्रता के साथ, किस विश्वास के साथ इस सिंबल को देख रहे हैं, उस पे सारी चीज़ डिपेंड करती है। ये वो एक तो वहाँ पे हो गया। Now next कि इस सिंबल को आप कहाँ बनाएंगे। जो लोगों ने विजन बोर्ड बनाया हुआ है, मल्टीपल WISHES हैं जिनकी, ठीक है, बहुत सारी WISHES हैं। अभी हम एक टेक्निक के लिए, ए, एक Wish के लिए एक ही टेक्निक बोलते हैं कीजिए, क्योंकि एक टेक्निक करने का मतलब होता है कि आप कंप्लीटली अपना फोकस एक Wish पे रख सकते हैं, ओके। लेकिन जब बहुत सारी WISHES है तब कैसे करें? विजन बोर्ड है, विजन बोर्ड पे आप अपने पिक्चर्स लगाइए, बनाइए उसको। विजन बोर्ड की यहाँ पे मेरे पास वीडियो है, उसका मैं यहाँ एंड स्क्रीन में अटैच भी कर दूंगी, लिंक भी दे दूंगी। आप लोग उसको देख करके विजन बोर्ड बनाइए। जिनको कार चाहिए, हाउस चाहिए, देन फाइनेंसेस चाहिए, हेल्थ चाहिए, शादी अट्रैक्ट करनी है, लाइफ में जॉब अट्रैक्ट करनी है, एग्ज़ाम क्लियर करना है, कोई College मैनिफेस्ट करना है, उनके लिए विजन बोर्ड बहुत अच्छा है। प्लीज़ विजन बोर्ड बनाइए। विजन बोर्ड में बीच में जब आपने पिक्चर साइड साइड में लगाए हैं तो बीच में जो जगह है, बीच में थोड़ी सी जगह छोड़िए, बीच में इस पेपर पे ये sign बना करके वहाँ लगाइए। ये sign अगेन आप लोग जब भी इस विजन बोर्ड को देखेंगे, इस sign पे कंसंट्रेट करेंगे तो ये sign आपको वो Receiving के मोड में लेके जाएगा। जब तो ये समझ लीजिए कि आप बहुत जल्दी मैनिफेस्ट करेंगे। इस sign में इतनी पावर होती है, this sign has that power. एक पॉजिटिव क्रिएट करने का, एक पॉजिटिविटी क्रिएट करने का पावर है इसमें। और सारे यूनिवर्सल पावर्स जब एक जगह इकट्ठा हैं तो सोचिए कि कितनी जल्दी मैनिफेस्ट होगा। तो विजन बोर्ड तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि बनाइए आप लोग, ठीक है। ये हो गया। Now next very important thing, जब स्पेसिफिक WISHES हैं जिनकी स्पेसिफिक है एंड उसको आप लोगों ने मैनिफेस्ट करना है, तो प्लीज़ अपने Wish को तीन चार पैराग्राफ, पैरा मीन्स तीन चार लाइंस में एक छोटा सा पैरा बनाइए, पैराग्राफ बनाइए और उस पैराग्राफ को तीन बार लिखिए। मतलब एक बार लिखा, दो बार लिखा, तीन बार लिखा, एक सिंगल पेपर पे, ठीक है। एक ही पेपर पे आना चाहिए, कोशिश यही कीजिएगा। इसको लिख के आप ब्लू पेन से लिखिएगा या रेड पेन से, ब्लू एंड रेड दोनों में से किसी भी एक पेन से लिख लीजिए। और ये सिंबल जो बनाएंगे ये भी आप ब्लू या रेड कलर के पेन से सिंपल सा जो लिखा है उसके ऊपर बनाएंगे आप इस सिंबल को, ठीक है। अब इसकी एक पिक्चर आप क्लिक करके रख लीजिए अपने फ़ोन में। अगर नहीं तो ये पेपर अगर आप रोज़ रात में निकाल करके पढ़ सकते हैं तो सोने से पहले हैबिट बनाइए कि इस पेपर को निकाल करके आप ये जो Wish आपने लिखी है, जैसे कि सपोज़ आप रिलेशनशिप, अ, मैनिफेस्ट, अ, मैनिफेस्ट करने में लगे हुए हैं तो आप कैसे लिखोगे?
I am very happy and thankful कि मेरे पार्टनर ने मुझे Marriage की कमिटमेंट दे दी है, मेरी शादी उनसे होने जा रही है, मेरे पेरेंट्स सारे सब खुश हैं, सबकी ब्लेसिंग से हमारी शादी होने जा रही है, मैं बहुत खुश हूँ, ठीक है, हमारी एक बहुत हैप्पी मैरिड लाइफ है। इस तरह से या तो पूरा का पूरा प्रेजेंट टेंस में लिखिए कि शादी हो गई है करके, ठीक है, या आपको लगता है कि नहीं मेरा सबकॉन्शियस माइंड इसे एक्सेप्ट नहीं कर रहा, तो फिर कि शादी होने वाली है और मैं बहुत खुश हूँ, वो जो खुशियाँ मनाते हैं स्टार्टिंग की, उस तरह से लिखिए। Thank you thank you thank you universe के साथ ख़त्म कीजिए। अब इन्हीं तीन चार लाइनों का जो पैरा बनाया है इसको फर्स्ट सेकंड थर्ड तीन बार वो लिखा रहेगा वहाँ पेपर में। इसके ऊपर आपने वो मैनिफेस्टेशन का sign बनाना है। ऊपर का मतलब ये सारे वर्ड्स उसके अंदर कैप्चर हो जाने चाहिए, ओके। इस तरह से बना करके रात में रोज़ सोने से पहले आप इन आ, सारी लाइंस को जो तीन बार लिखी हुई हैं पैराज, इन तीनों पैरा को आप पढ़ोगे, पढ़ के इस sign को देख करके सो जाओगे। ये वहाँ से आप लोगों को बहुत इफेक्ट करेगा, बहुत बहुत इफेक्ट करेगा। ये हो गया मैनिफेस्टेशन का sign जो आप लोगों को हेल्प करेगा फोकस करने में। यूनिवर्सल पावर्स जहाँ सम्मिलित हैं वहाँ पे आप लोग अपना ध्यान लगा करके बहुत आसानी से मैनिफेस्ट कर सकते हैं। और जिन लोगों को हेल्थ इश्यूज़ है वो भी सेम काम करेंगे, हेल्थ के लिए अपनी लाइंस लिखेंगे, उस पर ये sign बनाएंगे और सिंपल सा रात में सोने से पहले इसे पढ़ के सोएंगे। हेल्थ इश्यूज़ वाले एक काम और कर सकते हैं, इसी मैनिफेस्टेशन के sign पे एक पेपर पे बना के इस मैनिफेस्टेशन के sign पे आप एक ग्लास पानी रख सकते हैं, पानी को अफर्म करके पी सकते हैं। ये उसमें ये थॉट डालते हुए कि इस मैनिफेस्टेशन को sign को देखते हुए कि मेरी हेल्थ बिल्कुल ठीक हो रही है, मैं बहुत हेल्दी हूँ, फाइन हूँ, एब्सोल्युटली फिट हूँ, ओके। इस तरह से इस मैनिफेस्टेशन के sign को देखते हुए आप ये पानी पी लेंगे तो ये वहाँ से आपको हेल्प करेगा और बहुत अच्छे से हेल्प करेगा। This sign is really powerful. सबसे पहली बात, जब ये आप लोग इस sign को बनाएं तो वो थॉट क्रिएट कर लें कि ये एक बहुत पावरफुल sign आप लोगों ने बनाया है। ये नहीं कि sign तो बना दिया और फिर मन में ये चीज़ चले कि पता नहीं इससे होता भी है कि नहीं, ये तो सिंपल सा sign है। Okay, so everything is related to your thought, trust, believe. Okay, so ये sign बनाइए आप लोग अपने अपने ग्रैटिट्यूड जर्नल में, Wish लिखिए इस तरह से। इंपॉर्टेंट जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, जो आ, कुछ कभी-कभी कुछ डॉक्यूमेंट्स होते हैं जिन्हें अप्रूव कराना होता है, कुछ लोग वीज़ा के लिए बैठे होते हैं, तो अगर इस तरह से अपनी Wish को लिख करके और ये बना करके आप रोज़ रात में पढ़ें, एटलीस्ट ट्वेंटी वन डेज़ तक तो ये कंटिन्यूअस कीजिए टेक्निक। एंड ये पेपर पे रोज़ लिखने की ज़रूरत नहीं है, एक बार लिखा हुआ उसी पेपर को आप रोज़ पढ़ सकते हैं, ठीक है। सो दैट्स ऑल गाइज, इतना ही था इस मैनिफेस्टेशन के sign को लेकर के। Thank you so much, God.